आप दांतों पे कैप लगाना चाहते हैं या आपको दांतों में कोई समस्या है, डॉक्टर ने सजेस्ट किया है आपको कैप लगाने के लिए और आप जानना चाहते हैं कि दांतों की cap ki kya life hoti hai, तो आज के इस वीडियो में जो अलग-अलग टाइप की जो कैप मार्केट में अवेलेबल होती है और उनकी क्या लाइफ होती है उसी के बारे में मैं आपको आज जानकारी दूंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं हूं DR SUMIT GUJARE, मैं ओरल डेंटल सर्जन हूं। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ज़्यादातर हम ये देखते हैं कि जो पीछे के जो दांतों में जो कैप लगाया जाता है उनकी जो लाइफ होती है वो थोड़ी कम होती है, क्योंकि पीछे से हम चबाते हैं तो उनकी जो लाइफ होती है थोड़ी कम होती है। लेकिन आगे के जो दांतों में हम जो कैप लगाते हैं उनकी लाइफ लॉन्ग लाइफ होती है, वो लंबे समय तक चलते हैं। जो कैप की जो लाइफ होती है वो कैप की क्वालिटी पे भी डिपेंड करती है कि आप कौन सा कैप लगा रहे हैं। जैसे कि अगर आप मेटल का कैप अगर लगाते हैं तो उसकी जो लाइफ होती है वो लगभग पंद्रह साल के आसपास उसकी लाइफ होती है। और अगर आप सेरेमिक का कैप लगाते हैं जिसको पी एफ एम कैप कहा जाता है तो उसकी जो लाइफ होती है वो छः से आठ साल के आसपास उसकी लाइफ होती है। अगर आप zirconia का कैप लगाते हैं तो उसकी जो लाइफ होती है वो लगभग दस से पंद्रह साल होती है। और हम जो emax का कैप लगाते हैं तो उसकी भी जो लाइफ होती है वो करीबन दस से पंद्रह साल होती है। अब आप ऐसा मानिए कि जब आपके दांतों में दर्द होता है और दर्द होने की वजह से डॉक्टर आपसे कहते हैं कि आपको रूट कैनाल करना पड़ेगा और उसके बाद उस पर कैप लगाना पड़ेगा, तो आपको एक चीज़ समझनी होगी कि अगर आप एक अच्छा रूट कैनाल अपने दांतों में करवाते हैं जो जिसकी जो लाइफ होती है वो लगभग दस से बारह साल के आसपास एक रूट कैनाल की लाइफ होती है, और जब आप उसके ऊपर कैप लगाएंगे तो उस कैप की भी जो लाइफ है वो भी दस से बारह साल हो जाएगी, क्योंकि उसके बाद में वो जो दांत है वो ब्रिटल हो जाएगा और उसके बाद में वो दांत ब्रिटल होने की वजह से कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से कई बार वो दांत को फिर हमें दस से बारह साल के बाद निकालना भी पड़ता है। अगर आपकी ओरल हाइजीन बहुत अच्छी है और आप हर एक चीज़ को बहुत अच्छे से साफ़ सफाई पे बहुत ध्यान देते हैं, आपकी हैबिट्स पे ध्यान देते हैं, तो हो सकता है कि वो दांत आपका लंबा चले, तो उसके साथ साथ में आपका कैप भी लंबा चल सकता है। अब cap ki life से मतलब ये है कि कैप जो आपका है वो किस तरीके से ख़राब हो सकता है। कैप जो आपका होता है एक समय के बाद में घिस सकता है। अगर आपने सेरेमिक का कैप लगाया है तो वो जो कैप है वो घिसने के साथ साथ में सेरेमिक की जो ऊपर की जो लेयर है वो निकल सकती है। अगर आपने मेटल का कैप लगाया है तो वो अनइवन हो सकता है। अगर आपने zirconia का कैप लगाया है तो वो भी अनइवन हो सकता है, जिससे कि आपको चबाने में दिक्कत होगी। तो हो सकता है कि आपको कैप चेंज करना पड़े, यानी उसकी जो लाइफ है वो वहाँ तक रहेगी। अब मैं अपने क्लिनिक में एक चीज़ ये अक्सर देखता हूँ कि अगर मैंने किसी पेशेंट को कैप लगाया है और कैप लगाने के कुछ साल के बाद में, एक या दो साल के बाद में वो पेशेंट वापस आता है और बोलता है कि सर आपने जो कैप लगाई थी वो ख़राब हो गई और वो कैप निकल गई और अब वो उसकी लाइफ उतनी अच्छी नहीं थी। तो हम उस पेशेंट से पूछते हैं कि वो कैप जो निकल गई वो कहाँ है, तो उन्होंने वो हमसे कहते हैं कि सर वो कैप हमने फेंक दी। तो देखिए, अगर किसी कारण से अगर कैप निकल जाता है, किसी भी रीज़न से अगर कैप आपका निकल गया, तो आपको कैप फेंकना नहीं है, क्योंकि कैप को जो होता है वो दांत के ऊपर चिपकाया जाता है। एक ल्यूटिंग सीमेंट आता है, मटेरियल आता है जिससे उसको दांतों के ऊपर चिपकाया जाता है। अगर वो किसी कारण से निकल जाती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कैप आपका ख़राब हो गया।
आप डॉक्टर के पास जाके उसी कैप को वापस उस पर लगवा सकते हैं। अब आप बोलेंगे कि कैप ऐसी क्यों निकल जाती है, तो देखिए कैप को जब चिपकाया जाता है तो वो इसलिए ऐसा चिपकाया जाता है कि अगर कभी डॉक्टर को निकालना पड़े तो वो निकल पाए। अगर परमानेंटली अगर अपन उसको चिपका देते हैं, मान लीजिए आपने किसी दांत के ऊपर कैप को लगा लिया, अब मान लीजिए आगे चल के आपको उस दांत में कोई तकलीफ होती है तो उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे? अगर उस कैप को अगर अपन निकाल नहीं पाएंगे तो अपन ट्रीटमेंट नहीं कर पाएंगे। दो तीन साल में अगर वो कैप निकल जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कैप आपका ख़राब हो गया। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कोई भी कैप लगवाएं, लेकिन कैप लगाने के बाद में अगर आप अच्छे से ओरल हाइजीन मेंटेन करेंगे, साफ़ सफाई मेंटेन करेंगे, तो आपके दांत की लाइफ के साथ साथ में आपकी कैप की लाइफ भी बढ़ जाएगी। अगर आप साफ़ सफाई अपने मुंह की अच्छी रखना चाहते हैं तो इस पर मैंने एक ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और अगर इसके अलावा अगर आप कैप के बारे में और डिटेल जानना चाहते हैं कि आप कौन से टाइप का कैप लगाना चाहते हैं, तो उस पर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया है जिसमें उसमें मैंने कैप कितने टाइप के होते हैं, उनकी क्या क्वालिटी होती है, कितने आ, मतलब उनका क्या प्राइस होता है, उन सभी चीज़ों के बारे में मैंने उसमें पूरी जानकारी दी है, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो ये थी कुछ जानकारी कैप की लाइफ के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपके फैमिली फ्रेंड्स में कोई कैप लगाना चाह रहा है और वो कैप की लाइफ के बारे में जानना चाहता है तो प्लीज़ उस वीडियो को उनको शेयर ज़रूर कीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके की डेंटल से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में वीडियो लाता रहता हूँ। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।